वंदे पुरुषोत्तमम। ज्ञान मार्ग एवं भक्ति मार्ग। श्री श्री ठाकुर जी से एक अमेरिकन भक्त स्पेंसर दा ने जिज्ञासा किया कि किस प्रकार मनुष्य सुंदर हो जाएगा। श्री श्री ठाकुर जी ने कहा कि प्रोविडेंटल एट्रीब्यूट, भागवत गुणावली जिसमें जितना रहता है वह उतना सुंदर हो जाता है। मनुष्यत्व के साथ जितना भगवत्ता रहती है उसका व्यक्तित्व उतना सुंदर हो जाता है। ज्ञान मार्गी होने से ज्ञान प्राप्त नहीं होता है। भक्ति मार्गी होकर चलने से ज्ञान will come to you automatically through your service. तुम्हारे सेवा के माध्यम से ज्ञान स्वतः आता है। कारण है भक्ति के अंदर भजन, कृति, अनुराग सहित सेवा, और है डूइंग एंड डिसर्निंग, वास्तवकरण एवं विचार समन्वित चलन। इन सभी के रहने से ही ज्ञान आता है। श्री श्री ठाकुर जी ने बातचीत के क्रम में कहा कि निष्ठा नहीं रहने से प्रेम नहीं आता है, प्रेम में सक्रियता नहीं रहने से प्रेम नहीं रहता। इसलिए अटेंशन, मनोयोग का अर्थ है एटेंशन, तत्परता के साथ चलना। प्रेम, लव, सभी समय टेंशन तत्परता लाता है। निष्ठा एवं आनुगत्य है, जैसे सूर्य एवं उसका किरण। निष्ठा रहने पर आचार आचरण तदनुसार होता है। निष्ठा का अर्थ लगे रहना है। जिस पर निष्ठा रहती है मैं उसका पार्ट एंड पार्सल, अविच्छेद अंश बन जाता हूँ, जैसा मेरा हाथ एवं शरीर। श्री श्री ठाकुर जी ने कहा कि गुरु ग्रहण का अर्थ है आचार्य या इष्ट ग्रहण। आचार्य हैं लिविंग टीचर, जीवंत दिशारी। वे हैं मेटरलाइज्ड मूर्त निष्ठा। उनके ऊपर यदि निष्ठा नहीं रहे, आनुगत्य नहीं रहे, तब तुम किसी इंटेलिजेंस, बुद्धि के माध्यम से ऑल राउंड सक्सेस, सर्वतोमुखी साफल्य नहीं कर पाओगे। मान लो तुम टीचर, शिक्षक हो, तुम्हारा छात्र तुम्हें प्रेम करता है, तुम्हारे प्रति उसका आनुगत्य है एवं अनुराग के जड़ में निष्ठा है, इसे त्याग कर कुछ नहीं होगा। दीप रक्षी षष्ठम खंड, पृष्ठ संख्या 228, 230, 232, दिनांक 10/4/1960, 11/4/1960 एवं 12/4/1960। जय गुरु।